नमस्कार दर्शकों, मैं हूं नाविका कुमार और आप जुड़ रहे हैं मेरे साथ sawal public ka show पर। हिंदी राज्यों को गौमूत्र स्टेट कहने वाले डीएमके सांसद सेंथिल कुमार ने आज लोकसभा में अपना बयान वापस ले लिया। कल मेरे साथ इंटरव्यू में वो अपने बयान पर अड़े थे। मैं तो यही कहूंगी कि देर आए दुरुस्त आए, लेकिन देश में वोट बैंक के लिए बंटवारे का मुद्दा अभी भी थमा नहीं है। आप सभी को हिंदुस्तान में वोट बैंक की दीवार दिख भी रही होगी। rahul gandhi का बयान था, भारत माता कौन। मैं जानती हूं कि rahul gandhi के इस बयान को लेकर congress की सफाई थी कि वो पिछड़े, दलित, आदिवासियों की बात कर रहे थे, लेकिन क्या वो भारत माता के नाम पर एक दीवार नहीं खड़ी कर रहे थे? उदयनिधि स्टालिन का सनातन को डेंगू, मलेरिया, एड्स इत्यादि कहना अभी कोई हिंदुस्तानी भूला नहीं है। तेलंगाना के मुख्यमंत्री बनने जा रहे रेवंत रेड्डी का एक बयान भी वायरल हो रहा है, जिसमें वो तेलंगाना का डीएनए बिहार से बेहतर बता रहे हैं। जाति जनगणना की बात करने वाले rahul gandhi शायद चुप रहें, लेकिन डीएनए वाला ये बयान केसीआर के लिए कहा गया। मैं आपको बता दूं कि बिहार के मुख्यमंत्री भी कुर्मी जाति से आते हैं, लेकिन चुप। उधर तीन हिंदी राज्यों में BJP की जीत और तेलंगाना में हार के बाद the south कहने वाले कार्ति चिदम्बरम से लेकर गौमूत्र स्टेट कहने वाले सेंथिल कुमार के बयानों में नॉर्थ साउथ की दीवार खड़ी करने का आरोप लगा है। समाजवादी पार्टी के नेता स्वामी प्रसाद मौर्य ने हाल ही में हिंदू आस्था पर सवाल उठाते हुए पूछा था, चार हाथ वाली माता लक्ष्मी कैसे पैदा हो सकती है? बिहार के मंत्री चंद्रशेखर तो रामचरित मानस को कूड़ा कचरा कहकर बताते नहीं थकते हैं। sawal public ka है कि क्या टुकड़े टुकड़े वाली यही सोच narendra modi का मुकाबला करने चले विपक्ष के इंडिया गठबंधन को ले डूबेगी? हम सबका डीएनए क्या हिंदुस्तानी नहीं है? या कोई बिहार डीएनए वाला, कोई तेलंगाना डीएनए वाला, कोई यूपी का डीएनए वाला, कोई गुजरात का डीएनए वाले थोड़े ही है। वोट बैंक के लिए हिंदुस्तान में दीवारें क्यों? यही है आज sawal public ka.
rahul gandhi ने भारत जोड़ो यात्रा सिर्फ इस दावे के साथ निकाली थी कि देश में नफरत फैल गई है। राहुल आज तक कह रहे हैं कि नफरत के बाजार में मोहब्बत की दुकान खोलनी है, लेकिन इंडी गठबंधन के नेता सेंथिल कुमार के बयान पर rahul gandhi की चुप्पी उसी तरह बरकरार है जैसे सनातन को नष्ट करने के बयान पर उनकी चुप्पी थी। लेकिन तीन हिंदी राज्यों में जीत कर आई BJP ने आज सेंथिल कुमार के बयान को लेकर संसद में हंगामा कर दिया। देखिए संसद में आज सुबह क्या हुआ।
Shri T.R. Baluji. Sir, what do you want?
उनको माफी मांगना चाहिए।
Sir, sugar.
माफी तो मांगना चाहिए, उनके नेता है। किस प्रकार का बयान इस सदन में दिया है, पहले बालूजी ने माफी मांगनी चाहिए। ये ऐसे कैसे सदन चलेगा?
You should apologize. मान्य सदस्य प्लीज, trying to divide the country. Please प्रश्नकाल है, प्लीज प्रश्नकाल है, please प्रश्नकाल, please please मान्य सदस्य।
DMK, Samajwadi, National Conference, all of them are trying to divide this country.
They have to.
They are all together in India Alliance is trying to divide the country.
Sir, Mr. Rahul Gandhi made a statement when he lost in Rahul Gandhi ने स्टेटमेंट किया when he lost in Amethi, उत्तर भारत और दक्षिण भारत डिवाइड करने का, देश को डिवाइड करने का काम इन लोगों ने किया है।
उनको माफी मांगनी चाहिए। कुछ तो सभ्यता होनी चाहिए, कुछ तो सभ्यता दिखाए, कुछ तो देश के प्रति राष्ट्रभक्ति दिखाए। क्या है इनकी राष्ट्रभक्ति?
संसद में सेंथिल कुमार के बयान को लेकर BJP हमलावर हुई तो संसद के बाहर तेलंगाना के मुख्यमंत्री बनने जा रहे रेवंत रेड्डी के डीएनए वाले वायरल बयान पर खुद इंडी गठबंधन में तूफान मचा है। कल मेरे साथ डिबेट शो पर BJP प्रवक्ता शहजाद पूनावाला ने वही बयान सुनवाया था, आप भी देखिए।
This is the statement of the Chief Minister designate Revanth Reddy. What he says is that the DNA of Telangana is superior to the DNA of OBC, Kurmi and Bihar. Listen.
Telangana DNA. मेरा डीएनए तेलंगाना, केसीआर का DNA Bihar. He belongs to Bihar.
Bihar.
Yes. Kurmis. The caste, KCR caste belongs to Kurmi. They have migrated to Vijayanagaram, Vijayanagaram to Telangana.
So the Velma caste is from the outside is what you're saying.
Kurmis.
Kurmis.
In Bihar and Uttar Pradesh, they are Kurmis. They have migrated to Vijayanagaram, Andhra. From there to here, they have worked with Nizam. That is how they came to Telangana. They are Kurmis in Bihar. Bihar DNA से तेलंगाना डीएनए बेहतर है।
आपको याद दिलाती चलूं कि 2015 के बिहार चुनाव में प्रधानमंत्री मोदी के एक बयान को लेकर डीएनए मुद्दा बना था। प्रधानमंत्री का बयान था, नीतीश कुमार के डीएनए में कुछ गड़बड़ है क्योंकि लोकतंत्र का डीएनए ऐसा नहीं होता। लोकतंत्र में आप अपने राजनीतिक प्रतिद्वंदियों को भी सम्मान देते हैं। जवाब में नीतीश कुमार ने प्रधानमंत्री को खुला खत लिखा था। प्रधानमंत्री मोदी की कही बात को बिहार के स्वाभिमान से कनेक्ट करने की कोशिश भी की गई थी। नीतीश कुमार ने बिहार के 50 लाख लोगों से पीएम मोदी को अपना डीएनए भेजने की अपील की थी। नेताओं और कार्यकर्ताओं ने डीएनए जांच के लिए अपने नाखून, बाल के नमूने पीएमओ भेजने शुरू कर दिए थे। लेकिन आज ना बिहार के सम्मान की बात हो रही है, ना ही ये कहा जा रहा है कि हिंदुस्तान में किसी का डीएनए अलग कैसे हो सकता है। जेडीयू, आरजेडी के कुछ नेताओं ने विरोध दर्ज कराया है, लेकिन नीतीश कुमार जी अब भी चुप हैं। इंडी गठबंधन में बंटवारे की सोच होने का आरोप 2024 के चुनाव के पहले BJP को बड़ा मौका दे रहा है। सुनिए केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर का ये बयान।
डीएमके के नेताओं के सनातन धर्म, हिंदुओं और हिंदी और उत्तर भारत के खिलाफ बयान आना, ये एक सोची समझी साजिश है, सुनियोजित रणनीति का हिस्सा है, जहां भारत और भारतीयों को नीचा दिखाने का कोई कसर congress नहीं छोड़ रही। congress उनके सहयोगी लगातार देश की आस्था और संस्कृति का अपमान करती आ रही। मेरा सवाल श्रीमान rahul gandhi और सोनिया गांधी जी से यह है कि ये देश को बांटने वाली सोच आखिरकार congress क्यों ला रही?
तो आज पब्लिक पूछ रही है सवाल, लगातार हार के बाद इंडी गठबंधन पर देश में बंटवारे की दीवार खड़ी करने के आरोपों में क्या दम है? जब हिंदुस्तान का डीएनए एक है तो मोहब्बत की दुकान वाले rahul gandhi नॉर्थ साउथ और डीएनए पर चुप क्यों हैं? सवाल नंबर 3, हार के बावजूद क्या rahul gandhi ही 2024 में congress का चेहरा होंगे? और यह सवाल इसलिए भी क्योंकि ये सवाल आज प्रणब मुखर्जी, हमारे राष्ट्रपति रहे प्रणब मुखर्जी की डायरियां सामने आई है और उस पर उनकी बेटी ने किताब लिखी है। इन तमाम सवालों के साथ आज चलते हैं अपने मेहमानों के पास। हमारे साथ जुड़ रहे हैं BJP के राष्ट्रीय प्रवक्ता और सांसद सुधांशु त्रिवेदी जी। हमारे साथ अनुराग भदौरिया हैं, प्रवक्ता समाजवादी पार्टी के, जीएम शाहीन नेता हैं जेडीयू के, प्रफुल्ल केतकर वरिष्ठ पत्रकार हैं। लेकिन मेरा पहला सवाल जाता है वरुण पुरोहित जी को, congress के नेता हैं। और वरुण पुरोहित जी, rahul gandhi मोहब्बत की दुकान खोल रहे थे, लेकिन क्या बात है कि चुनाव पर तो जाकर मोहब्बत की दुकानों की बात करके जब सनातन को मिटाने की बात आती है, जब तेलंगाना का डीएनए आपको बेहतर लगता है बिहार से, तब rahul gandhi गायब हो जाते हैं, चुप हो जाते हैं, कुछ नहीं कहते। क्या कहीं ना कहीं ये मोहब्बत की दुकान में नफरत का सामान बिक रहा है?
नाविका जी आपको प्रणाम। मोहब्बत की दुकान हमारी कंटिन्यू है पूरे देश के अंदर। जैसी नफरत मोदी सेंट्रिक भारतीय जनता पार्टी देश में बनाना चाहती है माहौल हिंदू मुस्लिम। अभी आपने एक मंत्री जी का सुनाया स्टेटमेंट, वो क्या कह रहे थे, गोली मार दो डैश डैश को। इस प्रकार के तो मंत्री हैं। गृह मंत्री का बेटा किसानों को रौंद देता है, फिर भी वो गृह मंत्री रहते हैं। किसी पे बलात्कार का आरोप रहता है, वो भी केंद्रीय मंत्री बना रहता है और साथ के साथ बलात्कारियों को केस वापस लेते हैं, फिर उसको योगी मॉडल कहा जाता है। ऐसे देश में हम जी रहे हैं, इसलिए आवश्यकता थी भारत जोड़ो यात्रा की और मोहब्बत की दुकान की। हम आज भी मोहब्बत की दुकान खोल रहे हैं, गांव गांव खोल रहे हैं। चुनाव हम हारे नहीं है, तीनों राज्यों में वोट भी हमारे अच्छे आए, सीटें भी अच्छी आई हैं। मोदी मैजिक चलता तो जीरो होती है, ऐसी बात नहीं है। ये प्रोपोगंडा जो क्रिएट किया जा रहा है ये गलत है। congress ना पहले कभी ऐसी बातें करती थी ना आज करती है। अब ये बात आती है इंडिया अलायंस पे कि DMK is a part of India alliance, इसलिए उन पार्टनर्स के लिए आप कह रहे हो ऐसे स्टेटमेंट क्यों देते हैं? जिन्होंने दिए कुछ ने तो माफी मांग ली, बाकी कुछ भी कोई भी देता है उसकी हम निंदा करते हैं, उसका हमारी तरफ से भर्त्सना करते हैं। किंतु देश का कोई बड़ा नेता जाके दक्षिण कोरिया में कई वर्ष पूर्व कहता है कि भारत में पैदा होने से शर्म आती है, ये किस श्रेणी में आएगा? किसी माता को आप जर्सी गाय बोलते हो, किस श्रेणी में आएगा? विदेशी माता से उत्पन्न कोई संतान नहीं बन सकता, डैश डैश डैश।
वरुण पुरोहित जी, रेवंत रेड्डी जो मुख्यमंत्री बनने जा रहे हैं तेलंगाना के, जो कहते हैं तेलंगाना का डीएनए बिहार के डीएनए से बेहतर है, सुपीरियर है, ये क्या इंडिया अलायंस के हैं या congress पार्टी के हैं?
मैं पूरे सेंटेंसेस बोलना नहीं चाहता हूं, उसको किस श्रेणी में आएगा? जी जी।
पहले तो ये तय कर लीजिए। तब तक मैं चलती हूं सुधांशु त्रिवेदी जी के पास। सुधांशु त्रिवेदी जी, अब जवाब दीजिए वरुण पुरोहित जी का, जो अब भी कहते हैं कि मोहब्बत की दुकानें खुली हुई हैं।
देखिए, मोहब्बत की तथाकथित दुकान में कितने जहर बुझे सामान हैं, ये पूरे देश को दिखाई पड़ रहा है। और आज से क्यों, जब इनकी तथाकथित भारत जोड़ो यात्रा थी तो बताइए, केरल में शुरू हुए थे तो वहां वो सज्जन मिले थे जिन्होंने बीफ पार्टी की थी। उसके बाद तमिलनाडु में आए थे तो याद है आपको जॉर्ज पुनिया, जिसने कहा था कि भारत माता को वो इतना अपवित्र मानता है कि जूता इसलिए पहनता है कि उसके पैर न टच हो जाएं। फिर आइए, आप जब कर्नाटक में आए थे तो आपके सतीश जारकीहोली उस समय कार्यकारी अध्यक्ष थे, आज मंत्री हैं, क्या बोले थे कि हिंदू शब्द बहुत गंदा है और जाने क्या क्या। और फिर वो तो छोड़िए, नफरत की दुकान में हिंदुत्व की कब्र खुदने से लेके और अभी जो कुछ इरेडिकेशन ऑफ सनातन, यहां यह विषय नहीं है। अगर आप कह रहे हैं पुरोहित जी, समस्या जानते हैं क्या है कि मध्य प्रदेश में कमलनाथ जी हिंदू राष्ट्र का भी बचाव करते नजर आएंगे, और तमिलनाडु में हिंदू धर्म का समूल नाश की कॉन्फ्रेंस यानी इरेडिकेशन ऑफ सनातन धर्म, उसका ही बचाव करते नजर आएंगे। जब आप लोग इतने मुखौटे ओढ़ के आना चाहते हैं कि उत्तर में कुछ और दक्षिण में कुछ, तब समस्या होती है। और वैसे मैं एक बात और व्यवहारिक दृष्टि से कह दूं, जो रेवंत रेड्डी जी ने बोला वो आपत्तिजनक, भर्त्सना योग्य तो है ही, परंतु इस देश में एक और बात समझिए, हम इतने पुराने प्राचीन राष्ट्र हैं, इतना क्रिस क्रॉस हुआ है, ये जो क्षेत्रवाद की बात करते हैं सारी बात खत्म हो जाती है। मान्यवर, बाला साहब ठाकरे जी के पिताजी प्रबोधनकर ठाकरे जी ने पुस्तक लिखी थी जिसके अनुसार ठाकरे जो वंश है उसका उद्गम मगध से था, आज के बिहार से। वहीं उत्तराखंड से लेके और पंजाब तक जो जोशी और पंत पाए जाते हैं ये सब मूलतः महाराष्ट्र के हैं, जो मुगल काल में ऊपर आके आए। अब बताइए, ममता बनर्जी जी जो हैं, बंगाल में जो लोग बनर्जी, चटर्जी, मुखर्जी, गांगुली और भट्टाचार्य हैं, ये सब लोग ओरिजिनल उत्तर प्रदेश के मध्य से आए हुए हैं। आप बताइए, दक्षिण से शंकराचार्य जी केरल के थे और उनकी समाधि जाकर केदारनाथ में है। यह है भारत का नेशनल इंटीग्रेशन। मगर अफसोस कि यहां पे कुछ लोग ऐसे हैं जो जानते हैं किस चीज में विश्वास करते हैं, वो एक समुदाय को तो इस कदर एकजुट रखना चाहते हैं कि फिलिस्तीन और हमास तक एकजुट करके रखो, और दूसरे समुदाय को उत्तर दक्षिण में बांट के रखो, डीएनए में बांट के रखो, तमिल हिंदी में बांट के रखो, अगड़े पिछड़े में बांट के रखो, एक को बांट के रखो, काट के रखो और दूसरे को जोड़ के रखो। यह समस्या है, परंतु भारत की प्रबुद्ध जनता भली बात ही समझती है और तीनों राज्यों के चुनावों में उसका कोई ना कोई एक संकेत भी भारत के मतदाताओं ने दिया है।
अनुराग भदौरिया जी, अनुराग भदौरिया जी, गौमूत्र राज्य हो जाते हैं कुछ कुछ नॉर्थ के राज्य हो जाते हैं, कुछ साउथ के राज्य हो जाते हैं।
जी
और BJP को तो महुआ मोइत्रा ने कहा था कि गौमूत्र पार्टी है, ये गौमूत्र शॉट्स लेकर आए जब वो बोले पार्लियामेंट में, उन्होंने भी कहा है ये पार्लियामेंट में। अब पता नहीं कौन सा कौन सा उन्होंने BJP के ऊपर उंगली उठाई थी। और इसके अलावा अब ये डीएनए का कंपैरिजन है। अब आप हम चर्चा करेंगे तो क्या ये देखेंगे कि मैं पंजाब से हूं तो मेरा डीएनए कैसा है, आप उत्तर प्रदेश से हैं तो आपका डीएनए कैसा है? ये अब हमारी बीच की बातचीत इस तरह से हुआ करेगी।
देखिए, बिल्कुल आपकी बात से मैं सहमत हूं। इस तरह की राजनीति नहीं होनी चाहिए। इस तरह की जो बातें करते हैं मैं उनका खंडन करता हूं, कतई सपोर्ट नहीं करता, क्योंकि हमारा देश जो है विविधता में एकता है। लेकिन 2014 के बाद से भारतीय जनता पार्टी ने जो नफरत की राजनीति हिंदुस्तान में शुरू की है, आज कितनी अच्छी बातें कर रहे हैं, नफरत की राजनीति के बेस पे कौन टिका हुआ है पूरे देश के अंदर में? मैं इनसे पूछना चाहता हूं, इनके नेता हैं जिनके साथ ये सरकार बना के चला रहे हैं, संजय निषाद ने क्या कहा था प्रभु राम के बारे में कि राम दशरथ के बेटे नहीं है, क्या इन्होंने पार्टी से निकाल दिया, एलाई तोड़ दिया? मैं इनसे पूछना चाहता हूं, साध्वी प्रज्ञा जी ने क्या कहा था? राष्ट्रपिता महात्मा गांधी के हत्यारे को राष्ट्रभक्त बताने की बात कही थी, क्या किया इन्होंने उनके साथ? इन्हीं का एक सांसद पार्लियामेंट के सदन में खड़ा होकर रमेश बिधूड़ी पूरे हिंदुस्तान की जो हमारी एकता को खंड खंड करता रहा।
किस तरह के शब्दों का इस्तेमाल किया, संसद का अपमान किया, राष्ट्र का अपमान किया, देश का अपमान किया और वहां पे पूरे हिंदुस्तान का अपमान किया। क्या किया उनके साथ इन्होंने? आज तक कोई कार्रवाई की? मैं जानना चाहता हूं। ये भारतीय जनता पार्टी जब नफरत की राजनीति को बढ़ावा देती है, उसके बाद जब अच्छी बातें करती है तो इनके जो नैतिकता उस पर शक होता है, क्योंकि ये जो पेपर, जो जनता ने इनको जो पेपर दिया है, जो जनता ने जो प्रश्न दिया है, महंगाई, बेरोजगारी, महिला समस्या, किसान, अर्थव्यवस्था, हेल्थ व्यवस्था कैसी है, इसके बारे में जो जनता इंतजार करती है उस पर चर्चा ना हो जाए, इसलिए अपनी बातों को छुपा के दूसरों को बातों को उजागर करते हैं। मैं कहता हूं जिसने बोला गलत बोला, लेकिन बार बार आप उस बात को रिपीट कर रहे हो, इसलिए आप भी उतना ही गलत हो, आप भी उतना ही जिम्मेदार हो जो उसको उठा रहे हो बार बार। जो गलत बोला है बोला है, मैं बोलता हूं। क्या मैं आपकी बातों को बार बार रिपीट करता हूं? क्या मैं कहता हूं कि आपके नेताओं ने क्या क्या बोला? मैं तो एक पूरी लिस्ट गिना सकता हूं हेट स्पीच की, भारतीय जनता पार्टी ने के नेताओं ने क्या क्या बोला है, लेकिन मैं बोलना नहीं चाहता क्योंकि वो मुद्दा देश के अंदर में नहीं होना चाहिए। देश के अंदर मुद्दा एकता का होना चाहिए, यहां मुद्दा विकास का होना चाहिए, जो आप नहीं करना चाहते, आप रटते रहते हो। आप जो, आपको याद रखना, जो किसी को गाली देता है और दूसरा बार बार उस गाली को दोहराता है, वो भी उतना ही उसका भागीदार होता है।
वाह वाह वाह, क्या बात है, क्या बात है। अनुराग भदौरिया जी, आप तो इतना अच्छा बोलते हैं, किसी के बारे में बुरा नहीं बोलते, सुनकर इतना अच्छा लग रहा है आज भारत का ये जो दर्शन दिया आपने। लेकिन केसीआर तो आपके दोस्त हैं, चाहे आप इंडी गठबंधन में हैं, लेकिन केसीआर आपके दोस्त हैं। आपने इस पर टिप्पणी नहीं करी कि कौन ज्यादा दोस्त है, congress के रेवंत रेड्डी जो कहते हैं तेलंगाना का डीएनए बेहतर है, या केसीआर जी जिनका डीएनए बिहार की कुर्मी जात का बताया जा रहा है। आपने बताया नहीं कौन ज्यादा दोस्त है, या दो दोस्तों के बीच में आप फंस गए हैं इसीलिए बस फिलॉसफी दे रहे हैं।
मेरा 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 सुन लीजिए ना, आप बोलने नहीं देंगे। मेरा एक ही डीएनए हिंदुस्तानी, हिंदुस्तानी डीएनए है और इस डीएनए पे मुझे घमंड है। मैं भारतीय जनता पार्टी का नहीं हूं जो डिवाइड रूल करना चाहता हूं, धर्म की राजनीति करते हैं जो लोग, जो धर्म के नाम पे बंटवारा करके वोट पाना चाहते हैं।
चलिए चलिए, अच्छी बात है कि आपने मेरा इंट्रो अच्छी तरह से सुना था और आपने टाइम्स now Navbharat में जो सीख दी थी कि हिंदुस्तानी डीएनए में क्यों दीवारें खड़ी की जा रही हैं।
जी मैं हूं हिंदुस्तानी, चाहे हिंदू हो, मुस्लिम हो, सिख ईसाई हो, मेरा एक ही डीएनए है, वो डीएनए हिंदुस्तानी।
लेकिन सुधांशु त्रिवेदी जी आपको रिस्पॉन्ड करना चाह रहे हैं। जी सुधांशु जी।
देखिए, भदौरिया जी ने बात तो बहुत अच्छी कही, पर उनके मुंह से एक शब्द निकला, कौन है जो बार बार बोलता है? मैं याद दिलाना चाहता हूं, स्वामी प्रसाद मौर्य पहले कहते हैं हिंदू धर्म धोखा है, फिर कहते हैं रामचरितमानस में यह लिखा हुआ है, फिर उसके बाद रामचरितमानस की प्रतियां जलाते हैं। बार बार कौन कर रहा है? फिर माता लक्ष्मी जी के बारे में आपत्तिजनक टिप्पणी कर रहे हैं, ये बार बार कौन कर रहा है? और मजे की बात यह है कि उनकी बेटी तो उनको मानने को तैयार नहीं है, बेटी अपने बाप को मानने को तैयार नहीं है, मगर अखिलेश जी उनका समर्थन कर रहे हैं।
मैं बोलूं, जवाब दे रहा हूं।
और आदमी कैसा ये भी तो आप देखिए, जब वो बसपा में थे तो नारा था हाथी नहीं गणेश है, ब्रह्मा विष्णु महेश है, तो उनके साथ थे चूंकि सत्ता पानी थी। हमारे यहां आए तो जय श्री राम के साथ थे। ये पता नहीं आपके साथ जाते ही उनके कैसे भाव बदल जाते, बार बार बोलने। अब आइए डीएमके ने, एक बार बोला है क्या? पहले कहा कि कॉन्फ्रेंस होगी, एबॉलिशन नहीं।
जवाब दूं? जवाब दूं? जवाब सुन लीजिए, जवाब सुन लीजिए।
उनका कहना था एंटी सनातन धर्म नहीं, एबॉलिशन ऑफ। फिर अगले दिन उदयनिधि कहते हैं इरेडिकेशन ऑफ सनातन धर्म। फिर अगले दिन उनका नेता कहता है नहीं, ये तो डेंगू, मलेरिया और वायरस है। ये बार बार कौन बोल रहा है? उसके बाद वो कहता है कि नहीं नहीं, HIV और लेप्रोसी होना चाहिए।
मैं बोलूं?
और अब कहते हैं कि गोमूत्र के राज्य में जीतेंगे। और जो कहती है गोमूत्र के शॉट पर, तो मैं दर्शकों के संज्ञान के लिए बता देना चाहता हूं, गोमूत्र का पेटेंट हुआ है साइंटिफिक पर्पज से, चूंकि उसके अंदर एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टी है। ये यूएस में हुआ है और पेटेंट नंबर भी है 68960907, कोई जाके चेक कर ले।
नाविका जी जवाब देने का मौका दीजिएगा।
मगर क्या बताए, जिनके दिमाग में मैकॉले का वायरस घुसा हुआ है, उनको इन सारी चीजों में, उन महानतम चीजों में, हिंदू धर्म की चीजों में, जिसको बड़े बड़े वैज्ञानिकों ने क्या क्या बोला है, Niels Bohr, Erwin Schrodinger, Robert Oppenheimer, Wernher von Braun, Werner Heisenberg, क्या क्या नहीं लिखा।
मैं जवाब दे दूं? जवाब दूं?
मैं सबकी किताबें कोट कर सकता हूं, मगर क्या बताएं, ये मैकॉले और मार्क्स के वायरस ने दिमाग कितना दूषित कर दिया है। अफसोस की बात है, 21वीं सदी में भी उसमें पढ़े। मगर मैं दर्शकों से कहता हूं, जैसे वायरस को हटाने के लिए वैक्सीन की जरूरत होती है, तो मैकाले और मार्क्स के वायरस को हटाने के लिए भी मोदी वैक्सीन की जरूरत है।
जवाब दूं?
अनुराग जी बेचैन हो रहे हैं। अनुराग जी 30 सेकेंड, 30 सेकेंड।
मैं जवाब दे दूं? जवाब दे दूं? देखिए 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 देखिए, कमाल की बात करते हैं। मैंने कहा कि जो इस वक्त का जो आपने नाम लिया समाजवादी पार्टी के नेता का, मैंने क्या बोला, ऐसे वक्तव्य का हम खंडन करते हैं, सपोर्ट नहीं करते, और ऐसी चीजों को हम कभी उसके साथ खड़े नहीं होते।
लेकिन जनरल सेक्रेटरी बनाते हैं और उन्हें कुछ नहीं कहते।
आप बताइए, आप बीच में बोलने लगे, अभी आप कमाल की बात करते हैं, आप BJP के साथ हैं कि आप हमारे किसके साथ हैं? अब मैं बोलना शुरू करता हूं, आप चिल्लाना शुरू करते हैं।
आपके साथ हूं, आपके साथ हूं, आपके साथ हूं और फैक्ट्स के साथ हूं, इसीलिए आपसे पूछ रही हूं।
BJP के प्रवक्ता से लड़ूं, आपसे लड़ूं, किससे लड़ूं बताइए आप? मैं एंकर से लड़ूं या BJP के प्रवक्ता को अपनी बात का जवाब दूं? अब नहीं, आप अभी BJP के प्रवक्ता बोल रहे थे, आप चुपचाप सुन रहे थे, एकदम मन मुग्ध होकर सुन रहे थे।
ये मुद्दा नहीं है तो एंकर से ही लड़ना चाहिए
क्या ज्ञान दे रहे हैं सुधांशु जी, क्या बात है सुधांशु जी, इतना अच्छा बोल रहे हैं आप, एकदम आप एक सुन रहे थे।
साहब, मुद्दा कमजोर हो तो एंकर से ही लड़ना चाहिए।
मैंने बोलना शुरू किया विपक्ष ने, तो आप बेचैन हो गए, अरे अच्छा क्यों बोल दिया भैया, ये अच्छा मैसेज कैसे चला जाएगा? अच्छा नहीं जाना चाहिए, किसी तरह से संघर्ष चलना चाहिए, किसी तरह से झगड़ा लगा रहना चाहिए, समाज के अंदर में अच्छी बात नहीं हो पाए।
अयो, अच्छा मैसेज दीजिए तो सही है। आप पूरा बोले, अच्छा
कमाल है नाविका जी आपका भी।
यार सुनो,
बोले, मैसेज
मैं अच्छी बात,
ये हटा दो, इससे और कवर हो रहा
अच्छा ही जाएगा,
आप मुझे बोलने नहीं
है।
लेकिन रेवंत रेड्डी जी के बारे में बोले ना, बोले तो सही।
देना चाहती तो आप बोलने दीजिए ना। तो अरे आप चुप तो रहिए, मुझे बोलने तो आप अगर आप, अरे सर आप चुप होंगे तो मैं बोल पाऊंगा। BJP के समय चुप होते, मेरे सामने चुप हो जाइए, तभी तो लोकतंत्र की रक्षा होगी।
कितना विक्टिम कार्ड है आपका।
आप चौथा स्तंभ हैं, आप मजबूती से डटे रहिए, बोलिए मैं चौथा स्तंभ हूं। कौन होते हैं लोग फालतू बात करने वाले? हम अपना कर्तव्य निभाएंगे, बोलने देंगे।
चलिए, आपका
विपक्ष को भी आवाज उतनी मजबूत होगी जितनी आवाज सत्ता पक्ष की होगी। ये आपका दायित्व है, इसलिए मैं आपका सम्मान करता हूं।
ज्ञान मुझे भी मिल गया, जनता को भी मिल गया।
आप तो मजबूत हैं, आयरन लेडी हैं आप।
मुद्दे पर आ जाइए, मुद्दे पर आ जाइए।
हाँ, अब बोल रहा हूं, अब बोलने दीजिए, बोलने दीजिए। मैंने कहा सुधांशु जी से मैंने 4 शब्द पूछे।
मुद्दे से बचना हो तो ये सब विषय होते हैं।
मैंने आपसे बोला कि आपके यहां मंत्री हैं जो लोग इस तरह की भाषा के इस्तेमाल करते हैं, क्या आपने उनको पार्टी से निकाला? मैं पूछना चाहता हूं, क्यों नहीं आप कार्रवाई करते संजय निषाद के ऊपर में? क्यों नहीं कार्रवाई करते आप अग्रवाल जी के ऊपर में? इनके बेटे को तो आपने मंत्री तक बना दिया, कमाल की बात है। जो प्रभु राम के बारे में या हमारे इष्ट देवताओं के बारे में कुछ बोलेगा, उनके बेटे को हम मंत्री बना देंगे? ऐसा आपकी आइडियोलॉजी है क्या? बता दीजिए। मैं आपसे पूछना चाहता हूं, मैं पूछना चाहता हूं, जो पार्लियामेंट का सदन का अपमान करेगा उसको आप प्रमोशन दे देंगे, उसको आप इंचार्ज बना देंगे Rajasthan का? ये आपका है। आपसे पूछना चाहता हूं, जो महात्मा गांधी के हत्यारे को, राष्ट्रपिता है हमारे महात्मा गांधी जी, राष्ट्रपिता, देश की आजादी के आंदोलन के सबसे बड़े, और हम सब लोग उनको पूजते हैं, उनके हत्यारे को आप राष्ट्रपति कहेंगे और आप चुप बैठे रहेंगे, ऐसे चुप हो जाएंगे और ज्ञान देने लगेंगे, यहाँ पे दुनिया भर की किताबों को कोट करेंगे, लेकिन आपके सांसद को कोट नहीं कर पाएंगे आप, जो आपके सामने रोज बैठता है पार्लियामेंट के सामने, उनके बारे में दो शब्द नहीं बोल पाएंगे।
अनुराग भदौरिया जी, आपका अब ये रोल जनता बहुत बार देख चुकी है, क्योंकि आप दीवार फिल्म के अमिताभ बच्चन की तरह हैं।
कमाल की बात है आपकी भी, कमाल है भाई। धन्यवाद आपको, बहुत बहुत धन्यवाद।
जाओ उस आदमी से पूछ के आओ, अगर वो कुछ करेगा तब मैं ये मेरे से सवाल पूछना।
आप देश को गुमराह करते रहिए ऐसे ही, देश के मुद्दों पर चर्चा करने में आपकी जीभ कपती है, आप चाहते नहीं हो देश के असली मुद्दों पे बात हो पाए, इसलिए आप बातों को घुमाना चाहते हो।
जाओ उस आदमी से। आपने क्या किया स्वामी प्रसाद मौर्य के खिलाफ?
अरे आपके पास तो पूरी लिस्ट है, आपके नेताओं को जो जो बातें की उन्होंने जाति धर्म की, पूरा आप उठा के उनको
आप अपना लेखा जोखा देंगे नहीं, आप BJP से सवाल पूछेंगे, आप अपना कुछ
नहीं, मैं जवाब
कोट कर दीजिए
ठीक करेंगे
देता हूं।
ना, हिम्मत है तो करिए कोट उनको कि BJP के नेता भी इस तरह की बातें करते हैं।
नहीं। सुधांशु त्रिवेदी जी,
मैं कहता हूं चाहे BJP को, चाहे congress का हो, चाहे समाजवादी पार्टी को, किसी दल का हो, जो राष्ट्र के खिलाफ बात करेगा, जो किसी धर्म का अपमान का
हाँ, मैं इनको जवाब देता हूं। अरे भैया हो गया भैया जी।
जोर से बोलकर मुझे डरा
बात करेगा, उसका हम विरोध करते हैं और
हाँ,
धमकाकर आपकी बात सही नहीं हो जाएगी।
पुरजोर से विरोध करते हैं। आप भी कीजिए मेरे साथ, कीजिए आप मेरे साथ, जो आप नहीं करेंगे, कमाल की बात है भाई।
अनुराग भदौरिया जी, एक लंबी सांस लीजिए, लंबी सांस लीजिए, पानी पीजिए। बाकी लोग भी बोलना चाह रहे हैं, पहले सुधांशु जी और फिर मैं शाहीन साहब को ला रही
मुझे लग रहा है
अरे भाई अनुराग भदौरिया जी, यही तो मैं कहना चाहता हूं, जब आदमी आपके पाले में रहता तो पता नहीं उसका दिमाग कैसे वो हो जाता है, किस आप क्या चीज समझा देते हैं कि लोग उल्टे सीधे बयान देने लगते हैं। आपने संजय निषाद जी की बात कही, भाई संजय निषाद जी का 2022 का विधानसभा का चुनाव याद है मंत्री बनने के मामले पे उन्होंने क्या कहा? अरे भाई ये लोग तो जब भगवान राम ने निषाद राज को राज्याभिषेक करा दिया था तो हम तो राम के भक्त हैं और ये राम के नाम पे जो लोग राम के भक्त के रूप में सत्ता में हैं वो हमारे को भी कुछ ना कुछ स्थान देंगे। वो तो राम का भक्त बोल दिए भाई, वो जब आपके आते तब कुछ बोला था। इसलिए मैं कहना चाहता हूं बात का बयान वो होता है, यही मैंने कहने का प्रयास किया कि आप क्या रहते तो पता नहीं क्या अनशंट हो जाता है। अच्छा, दूसरी बात आपने कहा देश की एकता और अखंडता की जो बात आपने कही, तो मैं यही तो पूछना चाहता हूं, सनातन धर्म का समूल नाश क्या है? ये बड़ा समन्वय और सौहार्द का विषय है, ये बताइए आप। परंतु यहां एक और बात डीएनए पे एक मजेदार बात मुझे याद आई नाविका जी, अखिलेश यादव जी यादव हैं, ठीक, यादव वंश की का संबंध भगवान कृष्ण से माना जाता है, तो मतलब डीएनए भगवान कृष्ण से कनेक्टेड हो गया, और फिर कहते हैं हम तो शूद्र हैं।
जी।
मतलब देखिए गजब की पॉलिटिक्स है साहब, गजब की पॉलिटिक्स है। समाज को लड़ाने भिड़ाने के लिए कुछ भी सच्चा झूठा अच्छा नीचा सब बोल दो, कभी अपने को ये कह दो कभी, और ये अखिलेश यादव जी का ऑन रिकॉर्ड है कि हम भगवान कृष्ण के वंशज हैं, और ये भी ऑन रिकॉर्ड है जो मैंने बोला।
जी
इसलिए मैं कहता हूं साहब, आज के डिजिटल जमाने में धोखा देना बहुत मुश्किल है अनुराग जी, सब डाटा रहता है और जनता फट से निकालकर सामने रख देती है।
बोल रहा हूं, जवाब दे दूं भैया।
बिल्कुल। अनुराग भदौरिया जी का फोन बीच में ड्रॉप हो गया था, ज्यादा गर्म हो गया था तो शायद कट गया होगा।
अरे हम तो प्रभु, अरे सुन लीजिए, हम तो किस भगवान को मानते हैं, हम तो कह रहे, अभी आ गया, अभी आ गया नाविका जी, आप नहीं अपना जवाब दे दूं।
लेकिन शाहीन जी, मैं आऊंगी अनुराग जी आपके पास। शाहीन जी, सवाल मेरा आपसे है, बिहारी कुर्मी डीएनए
अरे हम तो
अब इंडिया गठबंधन के दूसरे लोगों को ही मौका दीजिए।
नीचा नीचा डीएनए है और तेलंगाना का डीएनए ऊंचा डीएनए है, और आप चुप बैठे हैं।
आपके कहाँ लगी हमने तो बजरंग बली की भी सबसे बड़ी मूर्ति लगाई है, आपकी कहाँ है बता दीजिए आप।
नीतीश कुमार जी कुछ बोल नहीं रहे हैं। इंडी गठबंधन को बचाने का इतना ज्यादा प्रेशर है कि कुछ बोलते बन नहीं रहा। एक बार प्रधानमंत्री ने 2015 में कहा, जब उन्होंने डिनर कैंसिल किया था पूरे BJP सांसदों का, तो उन्होंने कहा था कि भाई ये इस तरह का डीएनए जिसमें लोकतंत्र नहीं है, तो नीतीश कुमार जी को गुस्सा आ गया था, डीएनए के सैंपल भेजने लग गए थे। आज इस तरह की बात बिहारी डीएनए के बारे में कही गई, गुस्सा कहां गया शाहीन साहब?
नहीं, बिल्कुल गलत बात है। हम क्या बोलते हैं कि ये बिल्कुल गलत चीज़ है, नहीं कहना चाहिए था। और ये जो ऐसी ज़बान है ये शोभा नहीं देती। हम तो पूरे देश को जोड़ने की बात करते हैं, एक सामने लाने की बात करते हैं। देश में एक डीएनए जो देश का है वो एक है, थोड़ी कोई अलग है। लेकिन जहाँ तक रेवंत रेड्डी जी का जो बयान आया है बिल्कुल गलत है। हम ये मानते हैं कि उनको इस बयान से परहेज़ करना चाहिए और बिल्कुल माफ़ी भी मांगनी चाहिए जनता से, अवाम से, क्योंकि जो चुने हुए जो प्रतिनिधि होते हैं ये शोभा नहीं देते कि वो इस तरह की बात करें। लेकिन जहाँ तक गठबंधन का सवाल है, जहाँ तक इंडिया गठबंधन का सवाल है, ये सब चीज़ें बिल्कुल गलतियाँ हो सकती है। मैंने इससे पहले भी काफ़ी दफ़ा देविका जी आपके प्रोग्राम में कहा कि हम सभी लोग जो है फरिश्ते तो नहीं है, because ये चीज़ें आ सकती है सामने, ये गलतियाँ हो सकती है, लेकिन नहीं होनी चाहिए। हम इस चीज़ को भी कहते हैं कि देश में जो है ये देश सभी जो मजहब के लोग जो जुड़े हुए हैं, तब भारत देश का नाम पड़ा है और इस देश ने बड़ी कुर्बानियां आज़ादी के लिए दी है, तभी ये देश आज़ाद हुआ है।
लेकिन rahul gandhi जब सनातन को गाली मिलती है तो भी चुप रहते हैं, जब बिहारी डीएनए नीचा दिखाया जाता है तो भी चुप रहते हैं, तो ये कौन सी मोहब्बत की दुकान है प्रफुल्ल केटकर जी?
इस तरीके से देश आज़ाद नहीं हुआ।
ना, बिल्कुल बिल्कुल गलत है। हम इसका खंडन करते हैं, हम बिल्कुल बोलते हैं कि ऐसा नहीं होना चाहिए, इन चीज़ों से बाज आना चाहिए।
देखिए, ये इस
और जहाँ तक इंडिया गठबंधन,
मोहब्बत की दुकान को तो जनता ने किस तरह से नकारा है हमने देख लिया। नाविका, मैं दो बिंदुओं की तरफ ध्यान आकर्षित करना चाहता हूं। एक ये सारा जो रेस और डीएनए वाली थियरी आती है उस पर, और एक गोरक्षा और गोमूत्र के ऊपर आती है तब, क्योंकि बार बार डॉक्टर बाबा साहब आंबेडकर और महात्मा गांधी जी का नाम लिया जाता है। Doctor Baba Saheb Ambedkar who were Shudras में कहते हैं, वॉल्यूम 7 में पेज नंबर 302 पर वो कहते हैं कि if anthropometry is a science which can be depended upon to determine the race of a people, then the result obtained from the application of anthropometry to the various strata of Hindu society disprove the difference of Aryan and Dravidian race. वो आगे कहते हैं, the theory propounded by Mr. Rice, जो ब्रिटिश ऑफिसर जिन्होंने ये रखी थी, of racial explanation of untouchability must be said to be based on false foundation. दिन रात बाबा साहब के इन विचारों की हत्या करने वाले ये है कौन? दूसरा, महात्मा गांधी का बयान, I do not want Swaraj in India where the cow is being killed. जिस गांधी जी के आग्रह पर भारतीय संविधान के डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स में गोरक्षा के संबंधित प्रावधान किया गया, उस गांधी जी का बार बार उनके विचारों की हत्या करने वाले ये लोग कौन? और जो ये हत्या करते हैं उनके साथ साथ वही इंडियन नेशनल congress खड़ी रहती है जिसने गांधी जी के नाम पर अपनी पूरी दुकान तो चलाई, लेकिन गांधी जी के विचारों का कभी सम्मान क्यों नहीं किया? मूल प्रश्न यहां पे आता है, प्रादेशिक पक्षों का तो समझ सकते हैं, उनका भी जिस तरह से वातावरण बदल रहा है, पूरा देश समझ रहा है कि हमारी एक जाति है, एक संस्कृति है, एक भारत माता है, इस विचार के साथ पूरा देश इकट्ठा हो रहा है। लेकिन दुर्भाग्य से जो गुजरात में मंदिर में जाते हैं, जो मध्य प्रदेश में मंदिर में जाते हैं, उनको अपने दक्षिण की राजनीति करते हुए ये समझ में नहीं आता, क्योंकि भारत जोड़ो यात्रा के नाम पर सारे भारत तोड़ो फोर्सेस को ये जोड़ने का काम करते हैं।
बिल्कुल, कभी गौमूत्र राज्य कह देना नॉर्थ को, कभी कह देना कि साउथ में साउथ नहीं समझ पाएंगे कभी BJP वाले। और मैं गौमूत्र पर इतना मजाक उड़ाने वाले उत्तर भारत का मैं उनको सुनवाना चाहती हूं। उनके ही वरिष्ठ नेता ऑस्कर फर्नांडिस ने गौमूत्र के बारे में पार्लियामेंट में, राज्यसभा में क्या कहा था, सुनिए ये बयान उनका।
I was suffering from serious cancer. There was no treatment which could cure me. Ultimately, I came to this ashram. And in this ashram, I got a relief from Gomutra and my cancer was cured. And I have decided to serve this ashram. Lifetime I will serve in this ashram. I will not take up any job because this ashram has given me a new life, new lease of life.
Varun Purohit ji, अब गौमूत्र के कुछ नुस्खे ऑस्कर फर्नांडिस ने उनका जिक्र किया, अब बताइए ये BJP से हैं या congress पार्टी से हैं?
नाविका जी, ये गौ माता का ठेका लेने वाले पाखंडी, लंपी डिजीज आई पूरे देश के अंदर, एक बार नहीं बोल पाए।
यह हिंदुत्ववादी फोर्सेस से है।
और सेंट्रल गवर्नमेंट ने कितना बजट लगाया गौ माता के लिए बताएं देखें एक बार भी। लंपी डिजीज के क्योर करने के लिए लगाया, शुद्ध देशी गाय हैं उनको बचाने के लिए लगाया, या विदेश से इनका बजट था 2 साल 3 साल पहले कि दूध का प्रोडक्शन करेंगे डबल, कहां से करोगे पशुधन के बगैर? आप विदेश से लाओगे पाउडर, कहां से ला रहे हो पाउडर? इतना दूध का उत्पादन होता है देश के अंदर, देसी गौ माता बढ़ाते हो क्या आप? देखिए बहुत से प्रश्न है इनके पाखंड को उजागर करने के लिए। अभी ये मैकाले मैकाले की बात करते हैं, सारे BJP के नेता मिशनरी स्कूलों में पढ़ाते हैं बच्चों को, जब नहीं दिखाई देती आपको अंग्रेजी एजुकेशन, क्यों नहीं कराते आदर्श विद्या मंदिर में अपने बच्चों को पढ़ाई? ये जो पाखंड है ना इनका, इसलिए देश इनसे परेशान हो रहा है।
चित्त भी मेरी पट भी मेरी। वरुण पुरोहित जी, सवाल कहीं का जवाब कहीं का।
और
सुधांशु त्रिवेदी जी, इन्हें समझा दीजिए कि ये जो मुखौटा है अब उतर चुका है।
मैं क्या गलत, बिल्कुल सही जवाब दे रहा हूं आपने गौ।
जो गौमूत्र की पार्टी कहते हैं BJP को, ये गौमूत्र का जो इनको इल्म नहीं था,
ममता बनर्जी जी को कहिए ना, 125 सरस्वती विद्या मंदिर बंद करवाए, बंगाल में 125 सरस्वती
नहीं नहीं, BJP
इन्हें समझा
विद्या मंदिर बंद
तो है ही नहीं
दीजिए।
करवाए ममता जी ने, उनको समझाइए ना।
गौ माता की पार्टी, BJP तो गौ माता की पार्टी नहीं है,
वैसे
अरे जो
ये तो
नाविका जी,
केरल में congress के यूथ
पाखंडी पार्टी है। नाम लेते हैं धर्म का, गौ माता का।
ये ऑस्कर फर्नांडिस,
congress के नेता जो गाय काटते हैं पब्लिकली,
जी एक बार में एक ही
अरे सुनिए भाई,
उनको समझाइए ना।
पैनलिस्ट बोले। वरुण पुरोहित जी आप बोल चुके, अब सुधांशु जी जवाब दे रहे हैं।
अरे भाई आपके नेता,
देखिए ऑस्कर फर्नांडिस जी की जो आपने वक्तव्य दिखाया है नाविका जी, जब उन्होंने बोला मैं उस समय सदन में था और विषय यह था कि आयुर्वेदिक यूनिवर्सिटी वाले विषय के ऊपर वो बोल रहे थे, और ऑस्कर फर्नांडिस जी ने आगे यह भी बोला था कि उनके घुटने में जो प्रॉब्लम आई थी वो योगासन करने के बाद वो ठीक हुई थी, नॉर्मल इलाज से ठीक नहीं हो रही थी, और उन्होंने आयुर्वेद को अपहेल्ड किया था। वो ना संघी है, ना भाजपाई है और ना हिंदू हैं। इसके बावजूद सारी बात होने के बाद देखिए congress के लोग कैसे भागने का प्रयास करते हैं। और मैं उस विषय के विस्तार में नहीं जाना चाहता। अब तो साइंस ने यह भी प्रूफ कर दिया है कि जो इंडियन काउ होती है, जिसको हम गौ माता कहते हैं, भारतीय गाय, उसके दूध में A2 milk होता है जिसमें बैड कोलेस्ट्रॉल कम और गुड कोलेस्ट्रॉल अधिक होता है। वो न्यूक्लियोटाइड्स की संख्या उसमें हम डिटेल में नहीं जाते। और जिस पेटेंट का मैंने उल्लेख किया था वो यूएस में पेटेंट एंटीऑक्सीडेंट्स के लिए दिया गया, यानी उसमें कैंसर क्योरिंग वाले विषय की बात भी की जा रही है।
अरे तो संवर्धन करो ना A2 गाय का, A2 गाय को बचाओ तो सही। अरे फिर यूएसए यूएस करेगा क्या पेटेंट हमारी गायों को?
अब दूसरा मैं ये भी, अरे भाई सुनिए तो काहे परेशान हो रहे हैं आप भाई?
अरे क्या बात करते हो सुधांशु,
नहीं, पर
अरे भाई ये तो बात तो
मैं यूएस का
सुधांशु जी,
समझिए, मैं तो
एग्जांपल देते हो, काहे काहे
उनका आरोप
आपको वो बता रहा हूं ताकि आप ये
कर रहे हो?
आप पे है कि
ना कहें संघी
आपने देसी गायों के लिए किया क्या?
आप गौ के नाम पर पाखंड करते हो, इसका जवाब दीजिए।
भाजपाई है। अरे सुनिए, संघी भाजपाई है ये ना बोले।
गौ के नाम पर पाखंड का जवाब दीजिए।
नहीं नहीं, अरे भाई मैं उस पर बात बता रहा हूं। देखिए, जो ये पाखंड की बात करते हैं, हमारे तो कई नेता आपको गौ पूजा करते हुए दिखाई पड़े होंगे। आपके किसी नेता की कोई फोटो कभी आती है? और यहां मैं फोटो की भी बात नहीं कह रहा हूं, महात्मा गांधी का उल्लेख किया प्रफुल्ल केतकर जी ने, महात्मा गांधी, अरे भाई क्या तरीका है बार बार बीच में बोलने का वरुण जी, मैं आपके बीच में नहीं बोल रहा था।
अरे भाई मैं तो बचपन से खेला हूं बछड़े बछड़ियों के साथ। सुधांशु जी आपके नेता क्या करते हो? मैं नहीं खेला क्या? मैं तो बछड़े बछड़ियों से खेला हूं, मैं तो बछड़े बछड़ियों से खेला हूं बचपन में, खूब खूब गायों से खेला हूं, गायों के गौ माता के बीच में रहा हूं।
दर्शकों के लिए, दर्शकों के साथ अन्याय मत करिए बीच में बोलकर।
हमारे नेता दूसरे तो दूसरे गायों के साथ ही नहीं आए।
वरुण
क्या बातें करते हो आप? आप ही आए हो गायों के लिए, मैं खेला हूं बछड़े बछड़ियों से बचपन में।
पुरोहित जी, बात सुन लीजिए फिर काउंटर करिए ना। जी
वरुण जी, अगर आप लोगों के मन में रत्ती भर भी श्रद्धा होती तो जिस कार्यकर्ता ने, आपके congress का कार्यकर्ता था जिसने केरल में सड़क के ऊपर गौ माता को काटकर बीफ की पार्टी की, उसे हमेशा के लिए निकाल देना चाहिए था पार्टी से, कानूनी कार्रवाई करनी चाहिए थी उसके ऊपर। यह दोहरा चरित्र नहीं चलेगा कि मैं तो गाय से खेला हूं Rajasthan में बैठ के कहना और केरल में सड़क पे गाय काटकर सड़क पे बीफ पार्टी करना, और उसके बाद वो भी congress का पदाधिकारी रहेगा, एक नॉमिनल कार्रवाई होगी और उसके बाद वो एज it is रहेगा। यही मैंने कहा दोहरा चरित्र है। और मैं एक और सीरियस बात कहना चाहता हूं, जो बात अभी प्रफुल्ल केतकर जी ने डॉक्टर अंबेडकर की एक किताब कोट की, who were Shudras, ये शायद 1949 या 50 में लिखी गई किताब है। उस who were Shudras के पहले चैप्टर के पहले पेज में डॉक्टर अंबेडकर ने यह भी लिखा है कि there is no connection of modern day scheduled caste with the Vedic age Shudras. अब ये डॉक्टर अंबेडकर ने लिखा है। और दूसरा वॉल्यूम 7 का जो उल्लेख प्रफुल्ल केतकर जी ने कर दिया, इसलिए मैं कह रहा हूं स्वतंत्रता के अमृत काल में माननीय प्रधानमंत्री जी ने जो कहा है उसमें अमृत काल के अमृत तत्व को रियलाइज करने से पहले बहुत सा विष निकालना है। यही मैकाले का विषय वरुण जी,
नाविका
बिल्कुल,
यही मार्क्स का
जी,
अनुराग भदौरिया जी आ रही हूं आपके पास, लेकिन पब्लिक के कई
विषय जो दिमागों में भरा है, हकीकत कुछ और है, उसके
नाविका जी
सवाल हैं।
बावजूद दिमागों में कुछ और करना है।
पब्लिक के कई सवाल है। पुष्पक जोशी का इंदौर से सवाल है। मेरा सवाल इंडिया अलायंस के प्रवक्ताओं से है कि रेवंत रेड्डी का डीएनए तो एबीवीपी का है, वो मंजूर है तो आप लोग आरएसएस का विरोध किस आधार पर करते हैं? संजय प्रजापति का ठाणे से सवाल है, क्षेत्रीय पार्टियों के नेता अनाप शनाप बयान क्या इसलिए दे रहे हैं क्योंकि मोदी के सामने उनका वजूद खतरे में दिखाई दे रहा है? जवाब दीजिए अनुराग भदौरिया जी।
बोलूंगा पद्मासन।
नाविका जी देखिए, अभी सुधांशु जी कितनी अच्छी अच्छी बातें कर रहे थे, ये योगा के बारे में बोल रहे थे।
जी
योगा क्या भारतीय जनता पार्टी ने स्टार्ट किया है क्या? योगा के स्थापक क्या भारतीय जनता पार्टी है क्या? क्या योगदान आपका योगा में है? और मैं तो आपसे कह रहा हूं, मैं तो पद्मासन में बैठ के डिबेट कर रहा हूं। आप हैं क्या? दिखा दीजिए कैमरा में, आप पद्मासन में बैठे हैं क्या? मैं तो पद्मासन में बैठा हूं, दिखा दो भाई इनको। हम तो पद्मासन में, यहाँ पे पद्मासन में बैठ के योगा कर रहे हैं, माने हम आपकी डिबेट कर रहे हैं, तो हमसे अच्छा आप तो योगा कर भी नहीं पाते। फिर योगा की इतना लंबी लंबी बातें क्यों कर रहे हैं आप? दूसरी बात, आप बात करें गाय माता की, अरे आपने तो कहा था कि यहाँ शेल्टर होम बनाएंगे, गाय माता तो रोड पे घूमती है, गाय माता के लिए आपने क्या व्यवस्थाएं की हैं?
दिखाइए योगा पोज।
आप देखिए क्या हालत गाय माता की आपने बनाई। गौशाला आपको अच्छे बनाने चाहिए जहां गाय माता सुरक्षित रहे, यही तो आपने वादा किया था ना। और गाय माता क्या गौशाला आपने बना दिए सारे? गाय माता सुरक्षित है? नहीं है ना, नहीं बना पाया ना। आज वो बेचारी रोड पे बैठती हैं, बारिश में भी, सर्दी में भी, गर्मी में भी रोड पे गाय माता बैठी रहती है। और आप उसके बारे में आप बात क्यों नहीं करना चाहते? क्या वो गाय माता के लिए आपने जो इतने वादे किए थे, आप अपना काम तो कीजिए ना प्रभु।
चलिए चलिए, देश आज आपका योगा पोज देख रहा है।
राजनीति आप करना चाहते हैं, हमारे लिए गौ माता राजनीति विषय नहीं है, मेरा सम्मान का विषय है।
सुधांशु जी जवाब दे रहे हैं आपके सवालों का। सुधांशु जी
देखिए, वो हो सकता है किसी ऐसी जगह पे बैठे हुए होंगे, बिस्तर के ऊपर बैठ के वो कर रहे होंगे। मैं तो बिस्तर पे नहीं बैठा हुआ हूं, मैं तो कुर्सी के ऊपर बैठा हुआ हूं। इसे ही कहते हैं नाटक और नौटंकी।
बिस्तर पे नहीं बैठे, दिखाओ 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 किस पे बैठे।
और क्या किया वो मैं बता रहा हूं, क्यों मैंने नाटक नौटंकी कहा।
अरे कुर्सी पे बैठ के कर रहा हूं, अरे कुर्सी पे बैठा हूं, वो कहां पे?
अरे भाई सुनिए, मैं जवाब दे रहा हूं।
अब बताओ, हम शीर्षासन भी लगा के खड़े हो जाए, पूरी डिबेट शीर्षासन पे कर देंगे, पूरी डिबेट में शीर्षासन लगा के कर दूंगा।
अरे भाई सुनिए, मैं जवाब दे रहा हूं। अरे सुनिए, मैं जवाब दे रहा हूं। भदौरिया जी, नाटक नौटंकी क्यों कह रहा हूं?
कहो ये टेबल है, इसी पे खड़ा हो जाऊं, शीर्षासन लगा दूं?
जब हमारी राज्य सरकारों ने 2013 में मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और राज्य, भाई क्या तरीका है बार बार बीच में डिस्टर्ब करने लगते हैं, बहुत डिस्टर्ब करने लगते हैं आप।
आप मुझे बताओगे योगा? आप राजनीति मत कीजिए, योगा के नाम पे राजनीति करना चाहते हैं आप हिंदुस्तान के अंदर में, आप जनता के मुद्दों पे बात नहीं करना चाहते। योगा में आपका क्या योगदान है? क्या योगदान आपका योगा में है? क्या भारतीय जनता पार्टी ने योगा का रिसर्च किया है क्या?
नहीं, अनुराग भदौरिया जी, शीर्ष आसन आप 24 के
जबरदस्ती की बात करते हैं, योगा की बात करने लगे। अरे योगा हमसे अच्छा आप
अरे मैं जवाब दे रहा हूं
चुनाव से
कर नहीं पा रहे। मैं तो योगा की
भाई।
पहले करना चाहते हैं या 24 के चुनाव के बाद करना चाहते हैं?
मुद्रा में बैठा हूं, बताइए। मैं इनसे पूछना चाहता हूं, ये योगा पे बात कर रहे थे।
मैं इनको जवाब दे देता हूं।
अरे भाई योगा में आपका कोई योगदान नहीं है, आप योगा कर भी नहीं पा रहे हैं, तो काहे योगा के ऊपर क्रेडिट लेना चाहते हैं आप गौ माता की बात करें, गौ माता के लिए आप घर नहीं बना पा
सुनिए, मैं बता रहा हूं भाजपा का योगदान क्या है 2013। भाई क्या तरीका, आप बार बार बीच में चिल्ला रहे हैं। मैं आपके जमाने में नहीं बोल रहा था, आपके टाइम में नहीं बोल
अनुराग जी
रहे हैं,
रहा था, मैं जवाब देना
आपके
गौ माता रोड पे
चाहता हूं।
सवाल का जवाब दे रहे हैं सुधांशु
बेचारी बैठी हुई है,
अरे
जी, सबके
तो आप क्यों गौ माता की
भाई जवाब दे रहा हूं भाई, सुनिए तो।
फेडर डाउन। सुधांशु जी, सुधांशु जी।
हाँ आप सुनिए, मैं बताता हूं हमारा योगदान क्या है। सबसे पहले योग को देश के करिकुलम में डॉक्टर मुरली मनोहर जोशी जी के टाइम में अटल जी की सरकार में लागू किया गया। 2013 में हमारी राज्य सरकारें थी मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ में, और जब उन्होंने लागू किया तो इन्होंने हल्ला मचाया, यह सेफ्रनाइजेशन है। और जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी आए तो उन्होंने योग दिवस का प्रस्ताव जब 2014 में रखा संयुक्त राष्ट्र संघ में, 170 से अधिक देश उसके समर्थक नहीं बने, द्वितीय प्रस्तावक बने, जो यूनाइटेड नेशंस की हिस्ट्री में आज तक कभी ऐसा नहीं हुआ कोई प्रपोजल हो जो 170 देश की हो।
नाविका जी
और सुनिए अनुराग जी, बैठे तो हो, 40 से अधिक मुस्लिम देश थे और पिछले योग दिवस पे यूएन हेडक्वार्टर में प्रधानमंत्री जी ने किया, 145 देशों के लोग संयुक्त राष्ट्र संघ के हेडक्वार्टर के ऊपर थे।
जी, तो आप भी तो बैठो कि खाली ज्ञान दोगे?
ये आप इसका विरोध करते हैं। और मैं आपसे पूछना चाहता हूं, अभी बताएं आपको क्या समस्या होगा।
खाली ज्ञान ही दोगे?
अरे सुनिए तो भाई, काहे परेशान हो रहे हैं?
हाँ पूछिए।
अच्छा बताइए, योग आया कहां से? जिसको आप कहते हैं कि सनातन धर्म को समाप्त करना है, वेदों में 6 दर्शन है, सांख्य, न्याय, वैशेषिक, योग, मीमांसा, वेदांत, उस षड दर्शन में एक योग है और योग के अष्टांग योग का एक हिस्सा आसन है, जिसको आप कहते हैं, आपके नेता स्वामी प्रसाद मौर्य कहते हैं समाप्त कर देना चाहिए।
अरे मैं आपसे पूछा, आप योग योग बोल रहे थे, तो मैंने कहा कि भाई ये योग की बात करते हो, लेकिन भारतीय जनता पार्टी के नेता उसकी क्रेडिट क्यों लेना चाहते हैं? आपका तो कोई योगदान है नहीं। योगा तो आदिकाल से चला आ रहा है, हमारे किस आदिकाल से, प्राचीन काल से योग चला रहा है। तब तो BJP थी भी नहीं भाई। BJP का जन्म कब हुआ? ऋषि मुनि के टाइम से योग चला रहा है। बताइए ना आप, ये ऋषि मुनि के टाइम से योग चला रहा है, आप कह रहे हो कि हमने योगा बना
आप तब से
अरे
दिया, हम योगा की
प्रैक्टिस कर रहे
आप तो विरोध किए थे,
क्रेडिट लेना चाहते हैं।
हैं अनुराग जी,
वही मैं आपसे पूछना
यही तो मैं कह रहा हूं,
अनुराग जी आप तब से प्रैक्टिस कर रहे
चाहता हूं, किस टाइम भाई भारतीय जनता
2013 में विरोध किए थे कि
हैं
पार्टी ऋषि मुनि के टाइम
नहीं?
कि ये
तो थी नहीं।
अच्छा चलिए, एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट, नाविका जी, मैं
सिर्फ आज के शो के लिए आपने योगा का पोज लिया है।
अरे मैं बचपन से, अरे नाविका जी एक दिन में कोई ये सब आसन लगा के बैठ सकता है क्या?
पूछना चाहता हूं, अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के ऊपर अखिलेश की योग करते हुए फोटो दिखाइए और नौटंकी मत करिए।
मैं तो शीर्षासन कर लूंगा और आपकी पूरी डिबेट
दिखाइए अखिलेश यादव की फोटो जब
आपको चैलेंज किया
30 मिनट की
अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस होता है,
है सुधांशु त्रिवेदी जी
मैं शीर्षासन से कर दूंगा। क्या बात
वो आप बैठ गए
ने, आप
कर रहे हैं? हम लोग सब बचपन से
जाके योग करते हो,
अंतरराष्ट्रीय योग
करते आ रहे हैं, ये
कह रहे हैं आसन है।
दिवस पर अपना योगा आसन दिखा दीजिए।
हल्ला मचाते हैं। हम लोग गाय सेवा करते आ रहे हैं, हमारे घर में गाय है और हमने वीडियो डाला है, गाय की सेवा करते हैं। मैं सुधांशु जी से बोलता हूं, सुधांशु जी चैलेंज करता हूं आपको, टीवी डिबेट में चैलेंज कर रहा हूं, एक वीडियो दिखाइएगा गाय की सेवा करते हुए। मैं अभी आपको 10 वीडियो भेज दूंगा, 10 जो मैं गाय की सेवा करते हुए, चारा लगाते हुए, सानी लगाते हुए, गाय को खिलाते हुए। बताइए आप ये चैलेंज हम लोगों से मत कीजिए, समाजवादियों से। समाजवादी लोग दिखावा नहीं करते, हम गाय माता की पूजा करते हैं, सेवा करते हैं, उनके साथ समय बिताते हैं, हम योग करते हैं, लेकिन योग इसका प्रोपेगेंडा नहीं करते, क्योंकि मेरा राजनीतिक विषय नहीं है। राजनीतिक विषय मेरा जनता का है, जनता का विकास का है, उनकी महंगाई बेरोजगारी का है, किसान का है, यह मेरा राजनीतिक विषय हो सकता है, लेकिन यह राजनीतिक विषय नहीं है कि हम धर्म के नाम पर राजनीति करें।
और इसलिए बूचड़खाने इलीगल चलाते हैं अपने जमाने में, आपकी सरकार के जमाने में इलीगल बूचड़ खाने चलते थे, जो योगी जी की सरकार ने आके बंद किए।
धर्म मेरी आस्था का विषय है, धर्म मेरी आस्था का विषय है, राजनीतिक विषय नहीं है।
क्या बात करते हो।
हम राजनीति में धर्म की बात करते हैं, कमाल की बात कर रहे हो आप।
हा हा।
ये सब चीज ठीक नहीं है हिंदुस्तान के अंदर में, हर चीज में योग का BJP, अरे क्या लेना देना BJP का, ऋषि मुनि के टाइम से योग चला रहा है, आप कह रहे हो भारतीय जनता पार्टी ने योग किया, ये अजीब बात है भाई। और ज्यादा मत बुलवाइए, नहीं बहुत कुछ
प्रफुल्ल केटकर,
अच्छा बताइए,
ऐसा जो बोला जा सकता है कि
मैं प्रफुल्ल जी
सुनिए, योग
आप योग का कितना
आपके पास आ रही
दर्शन
काम करते हैं, कितना नहीं
हूं। पब्लिक
किस ऋषि ने दिया था
करते।
के कुछ और सवाल।
और कहां पे लिखा हुआ है?
राकेश कौशिक का करनाल से सवाल है, मोहब्बत की दुकान में मोहब्बत के अलावा बाकी सब कुछ क्यों मौजूद है? विपिन खन्ना का यूट्यूब पर सवाल है, नेताओं की जुबान पर लगाम कब लगेगी? संजय मिश्रा का भदोही उत्तर प्रदेश से सवाल है, अनुराग भदौरिया टीवी पर महंगाई बेरोजगारी की बात तो करते हैं, लेकिन इनकी पार्टी के बड़े महंगाई बेरोजगारी का मुद्दा बनाने की बजाय जाति और सनातन के मुद्दे को क्यों हवा देती है? प्रफुल्ला केटकर जी पहले आप।
जी नाविका, हमने ये देखा है हमेशा बेरोजगारी, महंगाई, नौकरी। अरे भैया, जनता उस पर मैंडेट दे रही है ना। मध्य प्रदेश में आपको जनता पर विश्वास नहीं, आपको जनता का मजाक उड़ाना है, उड़ाते रहिए, जनता जवाब दे रही है।
अरे तो तेलंगाना में तो मैंडेट दे रही है, तेलंगाना में मैंडेट नहीं आया, तेलंगाना मैंडेट नहीं आया।
मूल विषय यह है कि जब इलीगल स्लॉटर हाउसेस समाजवादी पार्टी के समय चल रहे थे तो किसने रोकने का प्रयास किया? किसी ने रोकने का प्रयास नहीं किया। जब इलीगल स्मगलिंग चलता है और गोरक्षक उसको रोकने का प्रयास करते हैं, उनके ऊपर हमले होते हैं, कौन कहता है? योग का मजाक कौन उड़ाता है? सूर्य नमस्कार जब शुरू होते हैं कौन उसका विरोध करता है? और समाजवादी पार्टी के नेता उनके साथ क्यों खड़े होते हैं? क्यों नहीं कहते कि भाई ये स्वास्थ्य से जुड़ा हुआ विषय है, ये किसी रिलीजन से जुड़ा हुआ विषय नहीं है?
कोई विरोध नहीं करता है जबरदस्ती।
तब ये बात नहीं आती क्योंकि वोट बैंक बीच में आता है।
अरे हम तो कर रहे हैं, आप तो करते भी नहीं, आप तो खाली बोल रहे हो। सूर्य नमस्कार करके दिखा दीजिए, पता चल जाएगा आपको आप कितना सूर्य
भदौरिया जी, गोली चलाने वाले कार सेवकों पर
नहीं नहीं, आप तो
नमस्कार करते हैं।
आज सनातन के
ऐसे कह रहे हैं
एक आसन कर दीजिए सूर्य
साथ खड़े
अनुराग भदौरिया जी, आप
नमस्कार का, हम भी जान जाए।
रहने का
तो ऐसे कह रहे हैं जैसे रोज
ये सर बोलने से नहीं चलेगा, बोल
दिखावा कर रहे हैं।
शीर्षासन करते हो।
बच्चन कर रहे हो।
आप तो ऐसे कह रहे हैं जैसे रोज शीर्षासन करते हो।
मैं रोज नहीं, मैं अभी, अरे मैं तो, अरे रोज मैं तो कहूं अभी 10 मिनट तक खड़ा हो जाऊं।
अरे सारे आसन सिखवा दूंगा, सारे आसन सिखवाऊंगा, शाखा में आ जाइए।
आप चैलेंज कीजिए तो सही सुधांशु जी
नहीं
लेकिन आज मुद्दा
को।
नहीं, मैं कौन होती हूँ चैलेंज करने वाली?
यह है, कार सेवकों पर
मुझे चैलेंज
हमें शाखा, अरे हम
गोली चलाने वालों
करने की
खुद करते हैं, आप शाखा में
को
जरूरत क्यों है? अगर आपको आता है
आ जाइए। अच्छा, योग
आज
आप कर दें,
करने के लिए शाखा जाना पड़ेगा?
पद्मासन दिखाना क्यों
आपकी
अरे योग घर में कर
पड़ा?
मर्जी हो आप कर दें, मैं क्यों
लो भाई, शाखा जाने की क्या
आज
आपसे कहूंगी,
जरूरत है? कैसी बातें कर रहे हो, योग
पद्मासन दिखाना क्यों
आपकी मर्जी हो।
करने में शाखा जाना पड़ेगा?
पड़ा?
शीर्षासन लगा के दिखाइए, लगाइए अभी। आप तो रोज शाखा में जाते हो ना, शीर्षासन लगा दीजिए। मैं तो अभी लगा दूंगा इसी टेबल पे।
अरे भैया, मैं क्या कह रहा हूं, आज पूरे पब्लिकली विरोध करने वाले, सूर्य नमस्कार का विरोध करने वाले, सरस्वती वंदना का विरोध करने वाले और इलीगल क्लाउड स्लॉटर्स का समर्थन करने वाले समाजवादी पार्टी को पद्मासन दिखाना पड़ रहा है टीवी शो में।
क्या बात कर रहे हैं आप, बेकार की बातें करते हो। माने आपको कोई काम नहीं है, आप जनता के मुद्दों पे बात करने से बचते हो, आप मुद्दा घुमाना चाहते हो कभी। अरे हम तो बैठे हैं आसन में, आप बैठ के दिखा दो। कितनी देर से बैठ के डिबेट कर रहा हूं मैं इस आसन में, कितनी प्रैक्टिस होगी मेरी, सोचो। बचपन से कर रहा हूं तभी तो मैं इतनी देर तक बैठ सकता हूं ना। आप मुझे बता रहे हैं आप योग, माने कमाल हो गया भारतीय जनता पार्टी का भी।
यही दिखाता है कि समाज कहाँ जा रहा है और देश कहाँ जा रहा है।
माने करना कुछ नहीं है, हर चीज की क्रेडिट लेना है।
तो आपके अलायंस को समझाइए, आपके नेता स्टालिन से मिलकर आए हैं, वहां पे वीपी सिंह की मूर्ति लगाकर आए हैं।
करके दिखाओ ना, हम समाजवादी करके दिखा रहे हैं भाई, आपके सामने बैठा हूं। अरे फिर आपके नेता, अरे मैं तो आपके सामने बैठा हूं, योग
अरे वीपी सिंह जी की मूर्ति लगाने के लिए स्टालिन को बाध्य किया।
अनुराग जी, मेरे पास 30
मुद्रा में
अरे
सेकंड
जबरदस्ती की बात कर रहे हो।
बताइए,
का वक्त है, समय
अरे भाई आपके
ये उत्तर
खत्म हो रहा है।
पास नहीं है, आप नहीं
दक्षिण में
आग कंगन को
बैठ सकते तो बोल दीजिए
विभाजित करना
आरसी
आप नहीं बैठ सकते, मैं मान
छोड़िए।
क्या, पढ़े लिखे को फारसी क्या।
जाऊंगा। देश भी देख रहा है, सब देख रहा है देश।
अगर शीर्षासन करने का आप चैलेंज देना चाहते हैं तो करके दिखा दें।
अरे हम तो दिखाई देंगे, मुझे बताने की क्या जरूरत है, मेरा तो शीर्षासन है ही, मैं तो खरीदूंगा। लेकिन BJP के करेंगे, पूछो ना तब मैं करूं ना, मैं कर दूंगा और वो कहेंगे नहीं नहीं ठीक
अरे भैया, हम
नाविका जी,
ठीक हो गया हो गया।
सुधांशु जी
मैं तो कर ही दूंगा अभी, आपका तो कैमरामैन भी है, मुझे तो 1 सेकंड लगेगा।
आप तर्क की
हाँ मैं जवाब
नहीं, कर
बात कीजिए ना,
दे रहा हूं।
दीजिए, फिर सुधांशु जी जवाब देंगे।
वो लोग करेंगे, मैं अभी कर रहा हूं।
सुनिए, अरे भाई सुनिए, अरे भदौरिया जी मैं जवाब दे रहा हूं, काहे
तर्क की बात कीजिए।
बात शीर्षासन की हो रही है सुधांशु जी, इधर उधर नहीं, शीर्षासन की हो रही है।
परेशान है भाई? अब इनको देखिए, ये लगातार पे डिस्टर्ब कर रहे हैं। अब जवाब देता हूं भदौरिया जी।
मैं सामान हटा रहा हूं, आप शीर्षासन करेंगे तो मैं भी शीर्षासन कर दूंगा।
अरे भैया बता रहा हूं।
अभी चलिए, चैलेंज मैंने स्वीकार कर लिया है।
अच्छा चलिए चलिए, आसन के बाद सुनिए, चलो अभी अनुराग भदौरिया जी को बताता हूं, सुनिए
ए टेबल हटाओ। अरे
आसन आपका।
सुनिए सुनिए, आसन करने की जो आप, अरे भाई, अरे कहानी नहीं मेरे भाई, बताओ, सुनो, अरे सुनिए भाई, अरे भाई अब जवाब देने दीजिए।
शीर्षासन कीजिए, छोड़िए, ज्यादा कहानी नहीं, आप कोई कहानी नहीं। शीर्षासन पे बताओ, ये आप शीर्षासन कर रहे हैं, मैं भी कर रहा हूं, दोनों लोग करते हैं, पूरा देश देखेगा। चलिए चलिए चलिए, पूरा देश देखेगा। मैं उठ गया हूं। अरे चलिए शीर्षासन लगाइए, चलिए। अरे चलिए, अब शीर्षासन करते हैं, छोड़िए ना बात कहानी यार।
हाँ मैं सुनिए, मैं बताता हूं। केवल पैर मोड़ लेने से योग नहीं होता, उसके लिए मन का भाव होना चाहिए।
आओ आओ आई, बताइए, लगाएंगे आप? मैं तो तैयार हो गया, बताइए।
बगुला एक पैर पे खड़ा होता है, इसका मतलब यह नहीं कि वो आसन कर रहा है।
अरे फिर वही बात हो गई, मन का भाव होना चाहिए।
योग जो है अष्टांग योग है। बताइए आसन के बाद अगला क्या होता है, बोलिए।
कमाल की बात कर रहे हैं, मैंने हम लोग कुछ भी करें, आप मन का भाव कहां से?
अगर योग करते हो, योग के बारे में जानते हो तो बताइए योग के आगे क्या होता है।
शीर्षासन में आइए ना, मैं तो लगा रहा हूं। आप कह रहे हैं मन का भाव होना चाहिए शीर्षासन में। अरे मन का भाव क्या है?
और जिस दिन योग दिवस है उस दिन की फोटो दिखाइए।
पद्मासन लगा के इतनी देर तक डिबेट की, आप कह रहे कोई भी आसन लगा
गौ सेवक है तो
चलिए अनुराग
दे, मेरा फोन भी कट
गोमूत्र के बयान
जी, आज तो
जा रहा है बार बार, क्यों भाई?
के ऊपर अखिलेश यादव का पिछले 2 दिन से कोई
गाड़ी निकल गई, पहले आप पहले आप में ये लखनऊ वाले
अरे फोन कट जा
बयान नहीं
दो
रहा है बार बार।
आया है।
मिल गए
भारत के वैक्सीन
अरे भाई।
तो पहले आप पहले आप में गाड़ी निकल गई।
का मजाक।
लेकिन मैं सिर्फ इतना कहना चाहती हूं, योग में सिर्फ पैर मोड़ना, सुधांशु जी ने ये बात उठाई, पैर मोड़ना सिर्फ जरूरी है या मन का भाव होना? और अगर जो लोग कहते हैं कि आपने क्या किया योग के बारे में, ये ऋषि मुनि के जमाने से आ रहा है, योग आ रहा था पर उस पर आपकी आस्था होनी चाहिए थी। आप भी सत्ता में congress पार्टी के साथ रहे हैं, पहले भी यूनाइटेड फ्रंट गवर्नमेंट में रहे हैं, आप बना देते इसको इंटरनेशनल, बना देते इंटरनेशनल योग दिवस। लेकिन ये अब योग पर झगड़ा, गौमूत्र पर झगड़ा, नॉर्थ साउथ पर झगड़ा और बिहारी वर्सेस तेलंगाना के डीएनए पर झगड़ा, क्या इसी तरह देश के विभाजन होते रहेंगे? क्या दीवारें खड़ी होती रहेंगी? क्या भारतीय नागरिक ये चाहते हैं अपने पॉलिटिकल पार्टी से? ये सवाल आज पब्लिक पूछ रही है। आज इस शो पर बस इतना ही। धन्यवाद करती हूं अपने तमाम पैनलिस्ट का। आपसे लेती हूं इजाजत। नमस्कार।